हैमस्टर की वजह से, हैमस्टर की राजनीति से इंटरनेट में यूट्यूब की दुनिया में यूट्यूबरों के बीच जंग छिड़ चुकी है, परंतु यह गलत है। इसके पीछे ईर्ष्या का भाव मन में हो सकता है जो शब्दों का ज्वालामुखी बनकर फट रहा है। हैमस्टर का गुस्सा किसी और पर निकल रहा है, क्योंकि छः सात महीने पहले हैमस्टर जैसी कोई चीज़ नहीं थी। फिर उसकी हवा चली और सबको उसके बारे में सुनना अच्छा लगता था, गेम खेलने का आनंद भी उठाते थे। तो यही वजह से कुछ ज़्यादा व्यूज़ मिल जाएं उसके लिए यूट्यूब पर सबने, हाँ हाँ सभी ने हैमस्टर के बारे में वीडियो बनाया। सवाल ये नहीं कि उनको पता है कि नहीं, परंतु हैमस्टर का वीडियो देखने से जीवन में उत्साह बढ़ रहा था, क्योंकि उम्मीद ज़्यादा रखी थी। देखिए, हैमस्टर में जो हुआ, मतलब हैमस्टर ने जो किया, उसके लिए किसी भी यूट्यूबर को दोष देना समझदारी नहीं है, क्योंकि हैमस्टर में जुड़ने वाले लोगों में से ज़्यादातर लोगों ने न तो हैमस्टर की वेबसाइट खोली होगी और न ही उसका वाइट पेपर पढ़ा होगा, मतलब खुद से कुछ भी स्टडी या रिसर्च नहीं किया होगा। खास करके जो लोग पहली बार क्रिप्टो की दुनिया में आए हैं, इस हैमस्टर गेम बोर्ड के माध्यम से जुड़े हैं, उनको ऐसा लगता था कि फ्री में क्रिप्टो टोकन्स मिलेंगे जो लाखों करोड़ों में बिकेंगे, परंतु उनको न तो क्रिप्टो के पीछे चल रही ब्लॉकचेन के बारे में नॉलेज था, न तो क्रिप्टो कॉइन और क्रिप्टो टोकन्स के बीच में डिफरेंस पता था, और न ही इंटरनेट की वेब थ्री जनरेशन के बारे में कंसेप्ट क्लियर था। ये बेसिक जानकारी न होने की वजह से शायद वो लोग सीधा सपना देखने लगे हों, ऐसा हो सकता है। दूसरा पॉइंट है कि भाई ऐसी बोट गेम में आप बिना कोई रेफरल लिंक से सीधा जुड़ ही नहीं सकते, है ना। किसी ना किसी की रेफरल लिंक से तो ज्वाइन होना पड़ता है। अब ज़्यादातर इंटरनेट पर दो ही प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जहां पर क्रिप्टो के बारे में ज़्यादा कंटेंट मिलता है, एक तो यूट्यूब और दूसरा टवीटर। यूट्यूब पर ऑडियो विजुअल कंटेंट से समझना आसान होता है, इसलिए लोग यूट्यूब ही देखेंगे। यूट्यूब देखेंगे तो किसी न किसी यूट्यूबर का वीडियो पकड़ में आएगा, उसमें उस यूट्यूबर की रेफरल लिंक होगी। उस यूट्यूबर ने बरसों की मेहनत से जो बड़ी कम्युनिटी बनाई है, उनके दर्शक गण तो उनकी ही रेफरल लिंक से जुड़ेंगे। इस प्रकार वो यूट्यूबर की रेफरल टीम बड़ी बनेगी। इसमें दूसरे यूट्यूबर भाइयों को अपने मन में ईर्ष्या का भाव जगाने की जरूरत नहीं लगती। अब वो हैमस्टर गेम बनाने वाली टीम ने अपने फायदे के लिए चतुराई का उपयोग किया तो उसमें यूट्यूबर दोषी नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि सभी यूट्यूबर्स चैनल की अपनी एक नीज होती है, मतलब एक स्पेशल विषय होता है और उस विषय को जानने वाले लोग ही उस यूट्यूबर चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो करते हैं। तो मन से परिपक्व दर्शकों को आज नहीं तो कल पता चल जाता है कि चतुराई की गेम किसने खेली है, हैमस्टर वाले ने या उसके फेवरेट यूट्यूबर ने। अब इस घटना से लोगों के लिए दो रास्ते बनेंगे। जिनको आगे बढ़ना है वो लोग क्रिप्टो को और अच्छी तरह से जानने के लिए अपना स्टडी खुद करेंगे, क्रिप्टो के जानकार यूट्यूबर्स को ढूंढेंगे और उनके वीडियो देखना शुरू करेंगे। चूँकि हैमस्टर के टोकन्स चाहे ज़्यादा मिले हों या कम मिले हों, उनको उतना तो पता चला कि भाई किस प्रकार गेम के पॉइंट से क्रिप्टो टोकन्स मिलते हैं और कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होता है। इसलिए पॉजिटिव अप्रोच रखने वाले नौसिखिए युवान अलग अलग कंसेप्ट पर बन रहे क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स ढूंढेंगे, क्रिप्टो के समुंदर में नए प्रोजेक्ट एक्सप्लोर करने के लिए अपनी नाव आगे बढ़ाएंगे। हैमस्टर का यह अनुभव भी उनको आगे काम में आएगा जरूर। तो दूसरी तरफ ऐसे भी लोग हैं जो बहुत मायूस और निराश हो चुके हैं। वो लोग हो सकता है इस मनोस्थिति में हमेशा के लिए क्रिप्टो को छोड़ने का निर्णय लें। वो आगे न तो किसी और क्रिप्टो के बारे में जानना चाहेंगे और न तो किसी अच्छे क्रिप्टो का माइनिंग करेंगे। सभी क्रिप्टो को एक ही नज़रिए से देखेंगे, ऐसा हो सकता है।
अब आप सोचिए कि ये ज्ञान की यात्रा रोकने से नुकसान किसका होगा। मित्रों, इससे पहले भी भारत में बहुत बड़े क्रिप्टो के कौभांड हुए हैं, जिसमें लोगों ने हजारों लाखों रुपए गंवाए हैं। व्हाट्सएप, Facebook और टेलीग्राम में लोग पैसों का फ्रॉड करते हैं। देश में साइबर क्राइम की अनेक कंप्लेंट्स दर्ज होती है। हैमस्टर में आपके साथ ऐसा तो नहीं हुआ है ना? मतलब ठोस पैसों का तो कोई नुकसान नहीं हुआ है ना? तो कम से कम उस बात का जश्न मनाएं। समय का नुकसान जरूर हुआ होगा, परंतु अनुभव भी मिला। हाँ, हैमस्टर ने चतुराई की है, जिसको विश्वासघात या चीटिंग कह सकते हैं। मतलब उसने झूठ बोलकर लोगों को गुमराह किया था। एक बार नहीं, परंतु कुछ कुछ समय पर बार बार यह हुआ था। पहले पीपीएच को महत्व दिया, फिर कार्ड्स को, फिर चाबी लेने को बोला, अलग अलग स्किन परचेस करवाई, ये सबको मिलाकर अचीवमेंट्स वाला सिस्टम बनाया। विविध गेम्स में, टेलीग्राम में, सोशल मीडिया पर और खास करके यूट्यूब में हैमस्टर ने अपनी 300 मिलियन कम्युनिटी के एंगेजमेंट से पैसा बनाया। मार्च अप्रैल में शुरुआत करके पिछले छः महीने में ये सब हुआ। अब यूट्यूबर्स भी वो जो दिखाएगा उस पर ही तो वीडियो बनाएंगे ना। उस गेम में क्या करना है, कैसे करना है, उसके बारे में जानकारी देते हैं। देखिए, एक तरह से ये मीडिया जैसा है। देश में जो घटना घटती है मीडिया उसके बारे में बताते हैं, बोलते हैं, कवरेज करते हैं, ताकि उस घटना को जानने के लिए इंटरेस्टेड लोग उसको देखते हैं। जो लोग इंटरेस्टेड नहीं होते वो नहीं देखते। जिस प्रकार टीवी पर दूसरे खेल के मुकाबले क्रिकेट मैच को ज़्यादा लोग देखते हैं, ठीक उसी प्रकार हैमस्टर के वीडियोस को ज़्यादा व्यूज़ मिलते थे।
अरे ओके ओके METAMITRA, तो अब करना क्या है?
देखिए, पहले तो हैमस्टर ने जो चतुराई की स्मार्ट गेम खेली उस पर प्रकाश डालते हैं और फिर जानेंगे कि करना क्या है। हैमस्टर ने कुछ इस प्रकार से टोकन डिस्ट्रीब्यूट किए हैं: passive income, earn task, friends, achievements और कीज। फ्रेंड्स वाले सेक्शन को तो अचीवमेंट्स में ऑलरेडी इंक्लूड कर चुके थे, फिर अलग से रेफरल टीम के टोकन्स क्यों डिस्ट्रीब्यूट किए, वो भी इतने सारे? तो भाई सीधी बात है कि ज़्यादातर लोगों के पास ज़्यादा टीम नहीं होगी। 300 मिलियन यूजर्स में से बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिनकी रेफरल टीम ज़्यादा होगी, इसलिए उनको अलग से थोड़े ज़्यादा टोकन्स दिए और इसी फॉर्मूले की वजह से ज़्यादातर कम्युनिटी को टोकन्स नहीं मिले, नहीं दिए गए। ये उदाहरण में दो सामान्य यूज़र के और चार यूट्यूबर्स के पॉइंट्स दिखाए हैं। सबके रेफरल टीम के टोकन्स को निकालें तो लगभग एक से दो हज़ार टोकन्स की एवरेज बनती है। हैमस्टर ने अपनी ट्विटर पोस्ट में बताया है कि 131 मिलियन लोगों में 60 बिलियन टोकन्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। भाई सबको बराबर बांटे तो एवरेज साढ़े चार सौ टोकन्स एक व्यक्ति को मिल सकते थे। सबको लगभग एक समान डिस्ट्रीब्यूशन होता, परंतु हैमस्टर वाले ने जानबूझकर वो फॉर्मूला लगाया ताकि ज़्यादातर प्रॉफिट खुद की जेब में डाल सकें और लोग यूट्यूबरों को दोष दें, क्योंकि हो सकता है सबसे पहले वाले कुछ रेफरल कोड्स तो हैमस्टर की टीम के ही होंगे। ज़्यादा रेफरल टीम बढ़ाने वालों को ज़्यादा टोकन्स देने वाला वो फॉर्मूला अगर लगाएंगे तो खुद को सबसे ज़्यादा टोकन्स मिलेंगे। ये एक कुविचार से हैमस्टर वाले ने अंत में गेम खेली, जिससे उसको खुद को ज़्यादा टोकन्स मिले होंगे। आई बात समझ में? और यहाँ लोग यूट्यूबरों को दोष दे रहे हैं।
हैमस्टर की टीम में लॉन्चिंग से पहले प्रॉफिट के लिए अनबन हो चुकी थी, जिसके बारे में मेटामित्र चैनल पर 250 नंबर वाले वीडियो में बताया गया था। तो भाई हो सकता है उसके बाद पर्दे के पीछे उनका ऐसा मेलजोल हुआ हो कि चलो दोनों मालिक मिलकर प्रॉफिट खाते हैं, कम्युनिटी जाए भाड़ में। एक बार पैसा बना लिया तो पूरी ज़िंदगी आराम से गुजारेंगे। तो हैमस्टर की टीम की चतुराई की वजह से कम्युनिटी का दिल टूटा, क्योंकि दूसरे tap to earn game project की तुलना में हैमस्टर ने ज़्यादा वक्त जो लिया था, यूँ कहो सबका समय ज़्यादा लूटा था, इसलिए सबको उम्मीदें भी ज़्यादा थी। तो करना क्या है, इस बार सीजन टू में उसने बहुत सारी गेम रखी है, परंतु खेलना ज़रूरी नहीं। अब हैमस्टर का गणित समझ में आ गया है तो अब हैमस्टर की सीजन टू में एक चीज़ पर ज़्यादा ध्यान देना है, वो है रेफरल टीम बढ़ाना, क्योंकि उसी से ज़्यादा पॉइंट्स मिलते हैं। अब आप सोचेंगे कि हैमस्टर की बिगड़ी हुई इमेज को देखकर कौन जुड़ेगा, तो भाई जिनको आता है वो तो क्लोनिंग ऐप का उपयोग करके हज़ारों रेफरल अकाउंट्स अपने नीचे बना देगा। जिनको हैमस्टर से बदला लेना है वो यही करने का सोचेंगे, परंतु वो सब बाद में। पहले तो 26 तारीख को जितना भी प्रसाद मिला है उतने टोकन्स वॉलेट में आने दो, बेचना है तो बेचो, वरना टॉन कॉइन में कन्वर्ट करके रखो। फ्यूचर में हैमस्टर टोकन से ज़्यादा टॉन कॉइन काम में आ सकता है। वीडियो के अंत में इतना ही कहना है कि हे प्यारे दर्शकों, याद रखो किसी बाहर वाले दुश्मन की वजह से अपने यूट्यूबर भाई को दुश्मन मत समझो। दूसरी बात, किसी एक हैमस्टर की वजह से क्रिप्टो से नाता न तोड़ो। क्रिप्टो ही भविष्य है, धीरे धीरे ही सही क्रिप्टो जीवन में समाएगा, जिस प्रकार इंटरनेट समाया है, जिस प्रकार मोबाइल पर WhatsApp, Google map, social media का उपयोग करना, ऑनलाइन शॉपिंग करना, यूपीआई से पेमेंट करना वगैरह जो लोग नहीं जानते वो लोग पीछे रह गए हैं। क्रिप्टो की दुनिया में एक दो तो क्या दस पंद्रह प्रोजेक्ट भले ही फालतू निकले, निकलने दो, सभी प्रोजेक्ट से अनुभव मिलता है, जो बहुत पार्ट सीखने को मिलता है उसको याद रखें और फिर से वही गलती दोबारा ना करें। एक तरफ फालतू प्रोजेक्ट्स होंगे तो दूसरी तरफ कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स भी हाथ में आएंगे जिसके क्रिप्टो कॉइन दरअसल असली कोहिनूर हीरे की तरह होंगे। इसलिए क्रिप्टो के बारे में अपना रिसर्च खुद करना सीखें, उसके मालिक का पता लगाएं, प्रोजेक्ट का रोड मैप, टोकनॉमिक्स और उसकी इकोसिस्टम देखें, ज्ञान प्राप्ति की यात्रा चालू रखें, नया नया जानते रहें और प्रसन्न रहें, मेटामित्रा से जुड़े रहें। मेरा मित्र मेटामित्रा।